चोड़ा हा चोड़ा हा जीवन ऐसा चोड़ा एक सड़क शिक्षा के जिससे जीवन में उजी आ रहा है चोड़ा है रहा है बैनों हमें आज दोहरा ना है इस हफ़ते के सारे आक्षर और मात्राइब श, श, द, ट, व, ह, छोटी इगी मात्रा, ज, ध, एक बार फिर देखें, ध, ज, छुटी इगी मात्रा, ह, व, ट, द, और श, लगता है दर्शन इस फेरे में कोई माल नहीं मिला तुझे, तुकी सुचे है पंदत? अ, अ, अरे भई, तु परसो ही तो गया था, और आज वापस भी आ गया वे पंदता, पास गया सी, ऐसले ही फेरा जल्दी हो गया कहाँ? पीतल नगरी पीतल नगरी? वे पंदता, मुरादाबाद गया सी ओहो, मुरादाबाद? आओ भई, उस चहर के क्या कहने? जिगर जैसा शायर पैदा किया है उसने वे पंदता, शायरी भायरी मैंनों नहीं अंदी जगे तो वो कोई खास नहीं सी वेखने वाली गर पंदता, वहां के कारीगर जान डाल देते हैं पीतल में कर-कर में काम होता है, बच्चे क्या, बुड़े क्या, सब काम करते हैं जी मुरादाबाद में बने हुए मुरादाबादी बरतन अपने देश में ही नहीं, बलकि पूरी दुनिया में पसंद किये जाते हैं ये खुबसूरत बरतन भट्टियों से शुरू होते हैं पहले धातु को पिगला कर सांचु में धलाई की जाती है, बिजली से प्लेटिंग की जाती है, बर्तनों को मशीनों से घिसकर चमकाया जाता है, लाखिया रंग को गर्म करके पक्ये रंग नकाशी किये हुए फूलों में भर दिये जाते हैं, ये सारी मेहनत धल कर मुरादाबादी बर्तनों की सुन्दर्ता में समा जाती है, वहाँ के कारीगर अपने छोटे-छोटे कारखानों में ऐसी कलाकृतियों को जन्म देते हैं कि देखते ही बनता है, अरे भाई, अपने लिए भी तूने कुछ खरीदा या नहीं है भाई, क्यो नहीं जी, एले तेरे लई, अरे वाँ, ओई छोटो, ओ एले फूल दान, मेरे यार लई, रोज ऐस भी चंगे-चंगे फूल लगा दिया कर, अच्छा, और सोन, छेती करके खाने लगा, आरे छोटो ज़रा जल्दी कर, चाले, इस टमाटर को अगर छुरी से यूँ आधा कार दी, और इसके पेट में से ये गुदा निकाल दी, तो ये बन जाता है अक्षर ट, और फिर अक्षर ट से ही तो शुरू होता है टमाटर, बस अब तो तु जब भी टमाटर देखोगी, तुम्हें अक्षर ट याद आ जाएग ये वीना तो याद है न, अगर हम इसके दोनों थुम्बे मिलाकर एक कर दें, तो ये बिल्कुल अक्षर व बन जाता है, व वीना, वीना के थुम्बे मिलाए तो बन गया अक्षर व, चलो अब इसे लिखना सीखते हैं ये है बड़ी ए की मात्रा, इसे उलट दिया तो बन गई छोटी ए की मात्रा, छोटी चीख, बड़ी ए, बड़ी चीख, छोटी ए, छोटी चीख, बड़ी ए की मात्रा में उल्टा चान पहले और डंडा बाद में, छोटी ए की मात्रा में डंडा पहले और उल्टा चान बा बेंजी, सुधा जब गाउं से चली जाएगी, तो इस्कूल कितना सूना हो जाएगा ना? हाँ कमला, स्कूल ही क्या, फुरा गाउं ही सूना हो जाएगा बेंजी, वो जो खात आया था उसका क्या हुआ? जवाब दे दिया क्या लिखा आपने? बै मैंने तो उनको लिख दिया है, कि हम दहेज लेने और देने दोनों के खिलाफ है हम इसे नारी जाती का अपमान समझते है हाँ, जहां तक बारात की सेवा का तालुक है, वो हम पूरी निष्ठा और प्यार से करेंगे और चितनी अपनी हैसियत है, उतना लड़की को देंगे भी मैंने तो यही लिख दिया है, सुधा के पिता की ओर से तो के वो मान जाएंगे बैंजी? उन्हें तो कम है बिचारी सुधा, चाने क्या होगा उसका? बिचारी सुधा? क्यों? अरे भई, वो समझदार है, पड़ी लिखी है, सुशील है, सुधनर है, क्या कम ही है उसको? वो चले जाएंगे तो दस ओर आएंगे ना भेंजी, यहीं आप गलत कह रही हो भेंजी एक बार रिस्ता हो जाए ना और फिर तूट जाए लड़की की समाज में बड़ी बदनामी होती है क्यों होती है लड़की की बदनामी? पूरा गाउं जानता है कि उसके सजरॉल वाले कितने लालची है बदनामी तो उनकी होती है, है की नहीं? वो तो ठीक है बेंजी, पर इस समाज को बदलते बदलते भी तो टेम लगेगा ना, हाँ हाँ, क्योंकि तुम्हारी जैसी लड़कियां जो है न, वो इंतजार में बैठी रहती है, कि बाहर से कोई आएगा, फिर समाज को बदलेगा, ऐसी सूरत में तो बदल चुका समाज, क् तो फिर हमें क्या करना चाहिए, अपना हक मांगो, अपने अधिकारों के लिए लड़ो, अपने आप पर भरोसा करना सीखो, हाँ बेंजी, मैं आपसे बादा करती हूँ, मैं आपको बो सब करके दिखाऊंगी बेंजी, हाँ देखो, इन दो हाथों को इस तरह रखनी से क्या बन जाता है, अक्षर हा, है ना बिलकुल अक्षर हा जैसे, अब देखो, इन्हें लिखते कैसे हैं अब तो नहीं घवराईना शेर देखके, हाँ, पेड के नीचे बैठा ये शेर, अक्षर शा की याद दिलाता है, है ना, बिलकुल अक्षर शा जैसा, इसे यू लिखते है ये है द, याद है द किस से बना था, दिये से, अब इस दिये को यू खुमा दिया तो बन गया द, अब देखी इसे लिखते कैसे है ये है जव, पेड जव याद रखना तो बहुत आसान है जरा गौर से देखो जहाज का अगला हिस्सा, लगता है ना, बिलकुल अक्षर जव जैसा, और इसे लिखना भी मुश्किल नहीं है ये धनुश रतीर याद है ना, इन्हें तुम कई बार देख चुकी हो धनुश की एक और की डोरी हटाई और उसे यू मोडा, बन गया धा, अब इसे लिखना सीखे आओ, आओ, मौसी, बैठा, अरी, मैं तो दुकान पे थी, महीं सुना साब, हैं, अरी, सब क्या हो रहा है सुदा जो मेरा नसीब, हाँ, बेटी, नसीब से कौन लड़ सके है, अरी, तु तो फिर भी स्यानी है, अपनी भला भुरा सोच सके है, मैं तो बस सिरफ तब मैं सिरफ साथ साल की थी, साथ साल, हाँ, बेटी, पहले ऐसी ब्या हुआ करते थे, तब तो बड़ा अन्याय होता होगा, हाँ, अन्याय तो है, अन्याय ना होता, तो कानून क्यों बनता इसके लिए, कि 18 से कम में लड़की की साधी ना करनी चाहिए, तेरा गौना हुआ था नासी, अरी, कहां बेटी, ब्या के दो वरस के बात की बात है, मैं अपने गुड़ के कम नसीब हो गई मैं, तब तेरी उमर क्या थी मसी, ऐसे बस नौ के फेर में थी, दो चार दिन कम या ज्यादा, बासा को क्या हुआ था, माता निकली थी, बस दो चार देन में लोट पोट के खतम हो लिया उसी मैं, खुद तो जान से चला गया, और मुझे कम नसीब बना तुझे पता है मासी, अब चेचक माता बाता की बीमारी भी जड से खतम हो गई है, अरी हट परे, माता का परकोब है, ये कैसे खतम हो सकया, टीके से मासी, टीके से, काश दहेज और कम उमर के व्या कभी कोई टीका होता, तो ये बीमारी भी जड से खतम हो जाती, अरी है तो तो पीका, दोनों का कानून तो है, मगर दोनों निरलज है, देने वाले भी और लेने वाले भी, मेरे पिता जी सा अगर किसी ने दहेज मांगा रहा, तो मैं भी दिखा दूगी, एं, क्या कर लेगी तू? वो दिन आने दे मौसी मैं भी चंडी बन कर दिखा दूँगी ना दहेज लेना ना दहेज देना त ई व ई टीवी देखा ल पिछोटी की मात्रा ख न आ लिखना स बड़ी की मात्रा ख आ सीखा लिखना सीखा द आ का डंडा न दान द आ का डंडा ल दान श आ का डंडा म शाम ख आ का डंडा न शाम त बड़ी की मात्रा व बट इखिमात्रा टी वी पड़ी की मात्रा का अका डंडा टीगा व नjang वन, न, ट, न, न, अ, ल, हल, ह, म, हम, क, छोटी ए की मात्रा, स, आ का डंडा, न, किसान, अ, छोटी ए की मात्रा, स, आ का डंडा, प, हिसाब, ज, ल, चल, ज, आ का डंडा, ल, जान, ध, न, धन, ध, आ का डंडा, न, धान. बेहनों हमारे आज के अक्षर हैं, ड, और, घ, हरे भरे पेडों की डालिया लटकती हुई, कितनी अच्छी लगती हैं, भै डाली पर बच्चे जूला भी डालते हैं, बक्षी भी आकर डाल पर ही बसेरा करते हैं, पर हम आपको दिखाते हैं, कि अगर कोई इसी डाली को मोर दे, तो वो बिल्कुल अक्षर ड से मिलती जुलती दिखाए देती हैं, ये देखो, ये हरे पत्तों से जुकी डाली, लग रही है न, अक्षर ड की तर है? सब को मेरी नमस्ते, सब को मेरी राम राम, ओहो, ऐसे क्या देख रही हो, आँखे चपक चपक कर, देखो, देखना छोड़ो, और मुझे बताओ, कि अब तक तुमने जितना कुछ देखा, छीखा है, वो अब तुमको आसान लगता है न, है न? देखो, जितनी बार तुम अक्षरों और मात्राओं को लिखोगी, उतना ही जादा तुमको वो आसान लगेंगे, हाँ? चलो, अब बाते नहीं, अब हम लिखना सीखते हैं अक्षर ड़, सबसे पहले ये छोटा डंडा, फिर ये एक टेडी मेडी साप जैसी लकीर, फिर वही चत वाली लकीर, एक पर फिर, तुम सोचती होगी, कि ये अक्षर देखने में तो बड़ा मुश्किल लग रहा था, और लिखने में इतना असान है न? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सोचने और करने में बड़ा फर्क होता है, तो मैं चली, नमस्ते, ये जो बूतल तुम देख रही हो न, इसी को बंद करने के लिए डाट लगाते हैं, द, आ, त, द, दाट थोड़ा समलो, थोड़ा सा, शाब आगर उपर उपर हाँ, हाँ, आप थोड़ा साब भाश, ओर ओड़ा को भाश, होड़ा मा, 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 कमला, ओ कमला, देख, गौरी बोलने लगी, फिर से बोल, फिर से बोल, मा, देखा, पहले आप अक्षर लटो देखी चुकी है, तो अब हम इसी ल की छत वाली लकीर को नीचे ले आएं, और फिर इसको इस तरह घुमा दे, तो ये बन जाता है अक्षर घुमा हुआ ल यानी घुमा हुआ ल यानी घुमा हुआ याद रहेगा ना? लो भी, जादा इंतजार तो नहीं करना पड़ा न? अच्छा, अब लिखते हैं अक्षर ख पहले आधा गोला और फिर इस आधे गोले के साथ एक और आधा गोला उसके बार फर नीचे वाले आधे गोले से मिलाकर फिर वही खड़ा डंडा और फिर वही छत वाली लकी एक बार फिर देखें मैं तुम्हारा कैसे शुक्रिया आधा करूँ आधेश घर यह बोले लेगी है यह तो सब तुम्हारी मेहनत का पहलता यह कमाल तुम्हारा ही ता गीता लो दॉक्टर तुम् दवा तुम्हारी मैं बीच में कहा से आगए गोले का असले इलास तो वह ठरश थी जिसमने दिनराध तुम्लेगी रहे दवा में तो पस यह घृचा अच्छा एक बाएब बताओ, गौरी को और दवा की जरूरत है? नहीं, गौरी को अब किसी भी तरह की कोई दवा देने की जरूरत नहीं है, बस सिर्फ उसे बोलने का अप्यास कराती है क्यों? आप तो बोलती है? अरे बहीं, उसे प्रैक्टिस की जरूरत है, लेकिन हाए, एक बात कध्यानक अगर गौरी कोई गलती से कोई शब्द गलत बोल जाए तो उसे टोकना मत और नहीं उसे दोराने के लिए के लिए लेकिन फिर वो सीख लेगी कैसे? अपने आप सीख जाएगी, हाँ, तुम इतना जरूर कर सकती हो, कि उस शब्द को गौरी के सामने बार बार बोलो, लेकिन उसे चता कर नहीं, बल्कि इस तरह से, जैसे कि वो शब्द तुम खुद बोल रही हो अच्छा, मैं समझ की तुम हैं बात गिता, मैं कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हूँ बाहर? देश से बाहर? हाँ, गिता, मैं इंग्लेंड चाह रहा हूँ, छे मेने के लिए क्या तुम मेरा इंतजार करोगी? एहसा वाचन लेने की, क्या जरूरत है, अधर्श? जिसे हम दोनों ही न नभा सकें तुम इती निराशाबादी क्यों होती जा रही हो? देखो आदर, हालात ने हमें ऐसी दो सड़कों पर लाकर छोड़ दिया है जहां से हर पल हम अलग होती जा रहे हैं अगर यही सच्चा ही होती है तो गीता हम अचानक इस तरह न मिलगे होते हैं तुम मेरा इंतिजार करना गीता अरे, तुम लोग फिर डर गई? भै, यह सच मुझ का बाग नहीं है यह तो अक्षर घ सिखाने के लिए तुम्हारे सामने आया है देखो ब, आ, घ, बाग यह है घास जो तुम रोज अपने पश्यों को खिलाती हो यह देखने में भी तर सुन्दर रखती है ना तो इससे देखो घ, आ, स, घास घ, स, इ, ट, आ, घसीटा यह घसीटा है ना कमला का पती इसे तो पहचानती हो ना सलाम वासी सलाम भाईया सुबे से तेरी राह देख रही थी कहां चला गया थरे वही चिठी बाटने अरे भाईया सुबे मेरी दुकान पेसे हो के जाता तो मेरी चिठी कोशो दून न पहुंच गई होती मौसी चिठी कोई खुद से तो जाती नहीं है कोई ले जाता है उसे अरे तो वही तुम्हें कह रही अगर तू ले जाता और तुससे कोई और ले जाता तो मेरी चिठी जल्दी न पहुंच जाती हर बात की तरह चिठी निकलने का भी वाक्त होता है हर समय नहीं निकलती एक बात मेरी समझ में नियाती रहीं गईया कि ये चिठी सहर से गान कैसे पहुंच जाती है और गाम से सहर कैसे चिठी को पता हुए है कि इसे कहां जाना है देख मौसी तूने चिठी लिखी और उस चिठी को पेटी में डाल दिया पेटी में पड़ी हुए सारी चिथिये दाखाने का अगादमी निकालता है और उनको एक बड़े से थहले में डालकर दाखाने तक ले जाता है दाखाने में उन चिथियों पर लगे वे टिकटों की जांच पलताल करके उन पर महर लगाती जाती है और फिर अलग-अलग जगह की अलग-अलग तरफ की चिट्थियों को अलग-अलग धेरों में बांद कर अलग-अलग थेलों में डाल देते हैं और वो सब थेले जहां जाने वाली चिट्थियां उसमें होती हैं उधर की रिलगाडियों में रख देते हैं वहां से मेरे जैसा कोई डाकिया लेकर उन्हें उनके पतों पर पहुचा देता है बस एक बात बतेए अगर मैं परेम को चिट्थी में लड्डू भीजना चाहूं तो भेज सकों चिट्थी में तो नहीं मगर पार्सल में भेज सकती है तो तू वो परसल में भिजवा देगा लड्डू हाँ क्यों नहीं मगर आज नहीं पहले तू मुझे लड्डू खिला फिर प्रेम को भेजना ठीक है खिला दूंगी तुझे भी पर ज़रा दो दें ठेल जाईयो ठीक है अच्छा चलता हूं मौसी सलाम सलाम धिया द, आ, क, दाग द, आ, क, दाग, खाना, दाग, खाना नील गगन है सर पे अपने नीली जन की धारा है साफ़ा और पानी हो तो जीवन में जयारा है नील गगन है सर पे अपने नीली जन की धारा है मिजुकर रहने की शिक्षा हमको साघर देता है मिजुकर रहने की शिक्षा हमको साघर देता है साघर की गगन में आकर हर एक रंदे प्यारा है नील कगन है सर पे अपने नीली जन की धारा है साफ़ा और पानी हो तो जीवन में जयारा है नील दोगन है सर पे अपने नीली जन की धारा है डा, आका डंदा, का, डाग डा, आका डंदा, ला, दाल डा, आका डंदा, टा, डाड खा, आकटंडा, सा, घास, खा, आकटंडा, टा, घाट, बा, आकटंडा, खा, बाग. चोरावा, चोरावा, जीवन ऐसा चोरावा, जीवन भर मेदत की जगर पे हमको चलते जाना है, राह में शिक्षा दी चलाके, राह में शिक्षा दी चलाके, अपनी मंजिल पाना है. जीवन भर तोरावा, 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 जीवन